हिमाचली पहाडी कला के उत्थान और विकास के लिए तरीगर्थ अवुद्य परशिद एवं भाशा कला संस्कृती अकादमी शिम्रा के सहयोक से ठाकुर जगदेब चंद समृती चंद शोत संस्थान नेरी में साथ दिपसी पहाडी चितर कला पर्शेक्षन सिविर का आयोज पहाडी चितर कला के उत्थान के जुटे हुए है पच्छिस वर्षों से पहाडी चितर कला में कला साथना रथ हूँ और अभी केंद्री विश्व देले धर्मशारा में पहाडी चितर कला को लेके स्रोध कारे कर रहा हूँ आज हम लोग नेरी सुदस अंसान हमेपू में एक कला शिपर शलाने जा रहे है जो की 28 दिसंबर दर चलेगा और इसमें हम पहाडी चितर कला के बारे में इनकी बरीकियों को जो नोधित चितर कार यहाँ पर आएंगे वाग्यों में विशाकासर्मा ने बताया कि पहाडी चितर कला कारे शाला में हिस्साले रहे हैं और पहाडी चितर कला प्राचीन चितर कला में विशेष स्थान रहती है और इसलिए कला को बढ़ावा देने के लिए प्रशिक्षन ले रही है ठाकूर जगदेव चंद समृती चंद शोत नस्थान नेरी के निदेशक चेत्राम गर्ग ने बताया कि हिमाचले कला को बढ़ावा देने और पुरानी पहाडी संकृती को संजोने के लिए कारेशाला में काम किया जा रहा है उन्होंने बताया कि कारेशाला के दोरान युवाओं को मौका मिल रहा है जिसे पुरानी प्राचिन कला पहाडी कला को आगे बढ़ाने के लिए शुरुआत की गई है जिसका बड़िया परिणाम सामने आयागा उन्होंने बताया कि परशिक्ष्टू चित्रकारों को साथ दिनों तक पहाड़ी चित्रकला की बारीखें शिखाई चायेंगी इसके अंत्करत रेखांकन बीधार, रंगियोजना, तुलकाओं का निर्माण एवं चेन वह स्थ निर्मिफ कागस की कला को सिखाया जाएगा अभिहुद्य परिशद हिमाचल प्रदेश, भाषा कला अकाडमी हिमाचल प्रदेश, नए कला कारों को हिमाचल प्रदेश की जो कला दुनिया भर में जानी जाती है, पाड़ी कला उसमें एक ऐसा बीट में काल खंडाया जो हमारी जो विकास की जो गती थी, वो अवरुद जैसी हो गई थी तो आज ऐसे कला कार उभरने लगे हैं, जो इस कला का विकास निरंतर कर रहे हैं शुर्वेश कुमार जी जो नेरी में छे दिवसिय ये कारेशाला प्रारंभ की गई है, इसमें युवा नए कला कारों के लिए मुका मिलना है और ये छे दिन में अच्छे प्रगार से ने ने जो हमारी प्रानी प्राचीन कला है, उसका स्रीजन किस तरह से हुआ है, किस ढंग से वो इसको आगे बढ़ाएंगे, ये सारी अभ्यास ये छे दिन करेंगे और इसका एक बहुत अच्छा उत्सा यहां देखनों को मिलना है, एक प्रारम से छोटे से 15-20 विद्यारतियों से ये शुरू होके धिरे धिरे ये आगे बढ़ेगा